नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ फॉर नेशन और मैं हूँ सांत्वना आपके साथ। सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के Fulpur से लोकसभा चुनाव लड़ने की खबरें सामने आने के बाद अब वीआईपी के सुप्रीमो और बिहार सरकार में पूर्व मंत्री Mukesh Sahani ने Fulpur से निषाद रैली करने का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि Mukesh Sahani की ये निषाद रैली आगामी नवंबर में Fulpur में होने जा रही है, जहां से वो चुनावी रैली का आगाज करेंगे। साल 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियां तमाम पार्टियों ने अभी से ही शुरू कर दी है, जहां एक तरफ बीजेपी की पहली रैली बिहार में होने जा रही है 23 सितंबर को, तो वहीं दूसरी तरफ Mukesh Sahani Fulpur में निषाद रैली करने जा रहे हैं, जहां निषाद समाज के वोटरों को साधने की तैयारी है। एक तरफ जहां ये खबरें जदयू से सामने आई थी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगामी लोकसभा चुनाव में दो सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं, पहली सीट बिहार से होगी और दूसरी सीट उत्तर प्रदेश की Fulpur होगी। हालांकि ये भी कहा गया था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को उत्तर प्रदेश की कई सीटों से ऑफर आ रहे हैं, लेकिन चूंकि ऐसा माना जाता है कि Fulpur में कुर्मी वोटर्स सबसे ज्यादा है, इसीलिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वहां कुर्मी वोटर्स को साधने के लिए लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं, बीजेपी को एक कड़ी टक्कर दे सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ अब बीजेपी की बात की जाए तो अब बीजेपी Mukesh Sahani को अपने खेमे में करने की तैयारी शुरू कर चुकी है। बीजेपी बिहार में अपने सहयोगियों की तलाश में है, लेकिन दूसरी तरफ Mukesh Sahani इस बात से साफ-साफ इनकार कर रहे हैं और अब निषाद रैली का आगाज आगामी नवंबर से Mukesh Sahani के द्वारा Fulpur लोकसभा सीट से किया जाएगा। दरअसल Fulpur में सबसे ज्यादा आबादी पटेल की है, फिर यादव, फिर मुस्लिम की आबादी है, तो निषाद भी निर्णायक भूमिका में है। खासकर पूरे प्रयागराज बेल्ट में निषाद वोट बैंक की अच्छी खासी आबादी है। भले ही बीजेपी प्लान बना चुकी है, हर हाल में Mukesh Sahani को अपने खेमे में करना है, पर Mukesh Sahani के तय कार्यक्रम से लग रहा है कि बीजेपी के लिए अपने प्लान को अंजाम तक पहुंचाना उतना आसान नहीं होगा। जानकारी के मुताबिक Mukesh Sahani Fulpur में निषाद आरक्षण का मुद्दा उठाएंगे और बीजेपी वाले से आखिर क्यों निषाद आरक्षण यूपी बिहार में नहीं है जबकि बंगाल में है, इस बात को रखेंगे। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से ही Mukesh Sahani ने उत्तर प्रदेश को साधना शुरू कर दिया था, जब उन्होंने उत्तर प्रदेश विधानसभा का चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। ये वही वक्त है जब बीजेपी और वीआईपी में खटास आ गई थी और नतीजा ये रहा कि Mukesh Sahani को बिहार की सत्ता से बाहर कर दिया गया। अब जबकि दोबारा बीजेपी Mukesh Sahani को अपने खेमे में लेने की तैयारी कर रही है, तब Mukesh Sahani का तय कार्यक्रम उत्तर प्रदेश का सामने आ गया है। आगामी नवंबर के महीने में Fulpur से निषाद समाज की रैली Mukesh Sahani के द्वारा की जाएगी, जहां पर वो निषाद समाज के आरक्षण को लेकर एक बार फिर से मांग उठाएंगे, सवाल करेंगे सरकार से कि आखिरकार उत्तर प्रदेश और बिहार में निषाद समाज को आरक्षण क्यों नहीं है। अब देखना यह है कि Fulpur लोकसभा सीट पर आने वाले समय में क्या कुछ होता है। एक तरफ जहां एक तरफ जहां सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तैयारी Fulpur लोकसभा सीट से है, तो वहीं दूसरी तरफ Mukesh Sahani ने भी इस बात का ऐलान कर दिया है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे न्यूज़ फॉर नेशन में। नमस्कार।